दोस्तों, mahendra singh dhoni को कौन नहीं जानता। यकीनन भारत के सबसे महान ऑल फॉर्मेट कप्तान MS dhoni ने बहुत सफलता हासिल की है। मेन इन ब्लू को तीन आईसीसी ट्रॉफियों तक पहुंचाया। भारत को आईसीसी टीम रैंकिंग में शीर्ष पर ले जाने के लिए टेस्ट मैच भी जीता। इसके अलावा एक बल्लेबाज के रूप में भी वह सीमित ओवरों में या टेस्ट फॉर्मेट में सबसे घातक बल्लेबाजों में से एक थे। इन सब चीज़ों के बावजूद भी MS dhoni के नाम कुछ अनचाहे या खराब रिकॉर्ड्स भी हैं, जिन्हें वो अपने नाम शायद ही करना चाहते होंगे। तो आइए जानते हैं mahendra singh dhoni के पांच ऐसे अनचाहे रिकॉर्ड्स जो MS dhoni के प्रशंसक नहीं चाहते कि आप देखें। नंबर एक, एशिया के बाहर एक भी शतक नहीं। युवा खिलाड़ी ऋषभ पंत के साथ MS dhoni की तुलना करते समय प्रशंसकों द्वारा किए जाने वाली सबसे बड़ी बात यह है कि पूर्व भारतीय कप्तान के पास विदेशी शतक की कमी थी। यह समझ में आता है कि सफेद गेंद वाले क्रिकेट में धोनी ने निचले क्रम में बल्लेबाजी की, इसलिए उनसे शतकों की उम्मीद करना असंभव था। लेकिन टेस्ट क्रिकेट में भी धोनी का एशिया के बाहर यात्रा करते समय एक उल्लेखनीय रिकॉर्ड है। एशिया के बाहर उनतालीस टेस्ट में धोनी का बैटिंग औसत सिर्फ उनतीस का था, जिसमें पंद्रह अर्धशतक थे, पर कोई शतक नहीं था। वहीं दूसरी ओर पंत पहले ही इंग्लैंड, ऑस्ट्रेलिया और दक्षिण अफ्रीका में शतक लगा चुके हैं। नंबर दो, बांग्लादेश से श्रृंखला हारने वाले पहले भारतीय कप्तान। दो हज़ार पंद्रह में भारत अपनी पहली श्रृंखला किसी भी फॉर्मेट में बांग्लादेश से हार गया, जब मेन इन ब्लू मेजबानों से तीन मैचों की एक दिवसीय श्रृंखला दो एक से हार गए। बांग्लादेश ने पहले दो एकदिवसीय मैचों में उन्यासी रन और छह विकेट से जीत हासिल की। हालांकि आखिरी मैच में भारत ने सतहत्तर रनों से जीत हासिल की, लेकिन धोनी बांग्लादेश से द्विपक्षीय श्रृंखला हारने वाले पहले भारतीय कप्तान बन गए थे। नंबर तीन, किसी भी भारतीय कप्तान के तहत दूसरी सबसे ज्यादा टेस्ट में हार। धोनी ने साठ टेस्ट मैचों में भारत की कप्तानी की, जो कोहली के अड़सठ के बाद दूसरा सबसे अधिक था। विराट कोहली की जीत का प्रतिशत अट्ठावन था, जबकि धोनी का पैंतालीस था। धोनी के नेतृत्व में भारत ने सत्ताईस जीते, लेकिन अठारह टेस्ट भी गंवाए। जीत किसी भी भारतीय कप्तान के तहत दूसरा सबसे अधिक था। मंसूर अली खान पटौदी ने अपनी कप्तानी में उन्नीस मुकाबले हारे थे। नंबर चार, भारत एमएसडी के कप्तानी में लगातार चार टेस्ट सीरीज हार गया। टेस्ट कप्तान के रूप में धोनी भारतीय क्रिकेट में सबसे सफल नहीं थे, विशेष रूप से घर से बाहर यात्रा करते समय। दो हज़ार तेरह में भारत को न्यूजीलैंड में शून्य एक से और दक्षिण अफ्रीका में भी शून्य एक से हार मिली।
उसके बाद इंग्लैंड में एक तीन और 2014 में ऑस्ट्रेलिया में शून्य दो से हार मिली। ये एक बहुत ही शर्मनाक रिकॉर्ड था। नंबर पाँच, वनडे में किसी भी भारतीय का सबसे धीमा अर्धशतक। 2 जुलाई 2017 को एंटीगुआ में MS DHONI ने वेस्टइंडीज के खिलाफ अब तक की सबसे विनाशकारी एकदिवसीय पारियों में से एक खेली। 190 रन के लक्ष्य का पीछा करते हुए धोनी ने 114 गेंदों में महज चौवन रन बनाए। उन्होंने 108 गेंदों में अपना अर्धशतक पूरा किया। 2001 के बाद से एक दिवसीय मैचों में किसी भी भारतीय बल्लेबाज द्वारा ये सबसे धीमा अर्धशतक था। तत्कालीन पूर्व कप्तान की इतनी खराब पारी के लिए बहुत आलोचना की गई, जिसके परिणामस्वरूप भारत को 11 रन से हार का सामना करना पड़ा। तो दोस्तों, आप लोगों को इनमें से कौन-कौन से अनचाहे रिकॉर्ड्स के बारे में पता था, हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। और अगर वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक करना मत भूलिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए ताकि हम आपके लिए ऐसे ही और भी इंफॉर्मेटिव क्रिकेट वीडियोस ला सके। धन्यवाद।